नीतीश हो, चाहे नायडू हो या कोई और हो, उनके भी आत्मचिंतन का वक्त है। और जो सौ से ज्यादा सांसद जो पुराने कांग्रेसी रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी के भीतर बैठे हुए हैं, उनके भी आत्मचिंतन करने और शर्माने का वक्त है। आईना देख करके उनको देखना चाहिए कि उनको अपना चेहरा आईने में गंदा दिख रहा है कि अच्छा दिख रहा है, और हो सके एक झटके से उन सौ, एक सौ, एक सौ चार, पांच लोगों को लात मार के सरकार गिरा देना चाहिए।
दोस्तों नमस्कार, मैं हूं विनीता यादव। अगर आपको ये लगता है कि हरियाणा का चुनाव का परिणाम आ गया और आने के बाद में वो BJP के फेवर में ऐसा गया कि अब पिछले जितनी भी परिस्थितियां थी या जो भी ग्राफ गिर रहा था मोदी का वो उठ गया है, तो आप एक बड़े मुगालते में हैं, क्योंकि ऐसा कुछ भी नहीं है। जो परिस्थितियां दिखाई दी हैं हरियाणा चुनाव को लेकर वो अपने आप एक बड़े संशय में चल रही हैं। इस बात को किसी भी पार्टी की तरफ एक तरफा नहीं किया जाए तो भी निष्पक्षता के आधार पर अगर इस तस्वीर को देखें तो बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो कि अभी BJP को हरियाणा में पूरी तरह बरी नहीं करती हैं। खैर, हरियाणा को छोड़िए, अभी महाराष्ट्र का चुनाव होने वाला है और महाराष्ट्र के चुनाव, महाराष्ट्र का चुनाव कुछ इस तरह से है जैसे कि उत्तर प्रदेश के चुनाव से पूरे देश की सियासत में एक अलग ही तरह का मोड़ आ जाता है। ऐसी कुछ परिस्थिति महाराष्ट्र के चुनाव की रहती है। हम महाराष्ट्र के सामने हरियाणा एक बहुत छोटा कॉम्पेंट, कॉम्पोनेंट जिसे कहेंगे कि आ, उसके रिजल्ट उतने इम्पैक्ट नहीं करेंगे, ऐसा कंपोनेंट है। तो अब पॉइंट ये है कि महाराष्ट्र के इलेक्शन में जो जीतेगा वही असली सिकंदर होगा, क्योंकि हरियाणा उसके बीच में कहीं दब कर रह जाएगा, जिसकी चर्चा मुश्किलों से कहीं किसी को सुनाई देगी। अगर महाराष्ट्र जो जीतेगा वहां हो जाएगा तब। लेकिन यहाँ पर इंडिया गठबंधन ने अपनी कमर कस ली है और हरियाणा से जो सबक सीख कर वो उधर चल रहे हैं, तो अभी ये कहना होगा कि पिक्चर अभी बाकी है। आइए बात करते हैं डॉक्टर सीपी राय जी से और उन्हीं से समझेंगे कि आखिरकार, सर बहुत बहुत शुक्रिया आपका जुड़ने का, आखिरकार हरियाणा का इम्पैक्ट याद किया जाए और उस पर महाराष्ट्र की नींव रखी जाएगी, क्या ये मुमकिन है? क्योंकि महाराष्ट्र इतना बड़ा है और हरियाणा की परिस्थिति बिल्कुल अलग है। सर।
विनीता, रेफरेंस में हरियाणा की बात भी कर देता हूं। हरियाणा में उनतालीस पॉइंट कुछ परसेंट वोट मिला है भारतीय जनता पार्टी को और उनतालीस पॉइंट कुछ परसेंट ही वोट मिला है congress को। दोनों के बीच में शायद point two five percent vote का अंतर है। congress पार्टी ने ग्यारह परसेंट शायद उससे कुछ ज्यादा वोट एक्सीड किया है, जो ज्यादा पाए पिछले चुनाव के मुकाबले ज्यादा पाया है। और उसके बाद दो तीन चीजें पक्ष है। हरियाणा में संभवतः ग्यारह मंत्री थे, उसमें से नौ मंत्री हार गए। किसी गांव में किसी को घुसने नहीं दिया। नरेंद्र मोदी की सभाएं कम कर दी गई। नरेंद्र मोदी की सभाओं में आठ दस हजार आदमी आ रहे थे और राहुल की सभाओं में लाखों लोग आ रहे थे। बहुत सारे सवाल वहां पर खड़े हुए हैं इस रिजल्ट को लेकर के। अभी बहुत सारे सवाल हैं जो सुप्रीम कोर्ट तक जाएंगे और आने वाले समय में बहुत सी चीजें तय होगी।
लेकिन अच्छा हुआ कि हरियाणा में congress पार्टी हार गई, उसको कुछ सबक मिल जाएगा। और हार गई तो महाराष्ट्र में चौकन्ना रहेगी। और मुझे लगता है कि महाराष्ट्र में चाहे sharad pawar हो, चाहे उद्धव ठाकरे, चाहे congress पार्टी, सब चौकन्ना हो गए। और चौकन्ना होने के कारण जो बहुत सारी गलतियां यहाँ पर उनको उन्होंने फील किया होगी कि क्या कुछ गलती रह गई है या नहीं भी गलती रही, कोई कमजोरी महसूस हुई होगी, तो वो महाराष्ट्र में दूर होगी। अभी शायद कल का या आज का किस्सा है कि एक बैठक में शिंदे जो वहां का मुख्यमंत्री है और अजीत पवार जो उप मुख्यमंत्री है, इन दोनों के बीच में कहा सुनी हो गई और अजीत पवार उसके बैठक को छोड़कर चले गए। ये आप देख ही रहे होंगे, आपके दर्शकों को मैं संबोधित कर रहा हूं कि लगातार अजीत पवार ये कोशिश कर रहे हैं कि sharad pawar उनको माफ कर दे, जिससे वो पूरी पार्टी लेकर sharad pawar की पार्टी में विलय कर दे। अगर sharad pawar ने माफ कर दिया तो पूरी पार्टी वहां विलय करके चली जाएगी। जहां तक शिंदे का सवाल है, जो ठाकरे को छोड़ करके लोग गए थे, उसमें बहुत बड़े पैमाने पर लोग हैं जो लगातार ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह उद्धव ठाकरे मान जाए, उनको माफ कर दें, उनको टिकट देने को तैयार हो जाए, तो वो लोग भी वापस उद्धव ठाकरे के पास चले जाए। वहां के ये हालात हैं। भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ बहुत सारी चीजें। पहली बात, भारतीय जनता पार्टी बहुत बड़ी बड़ी बातें करती थी और भ्रष्टाचार के खिलाफ बात करती थी। सत्तर हजार करोड़ का आरोप लगाया प्रधानमंत्री ने एक दिन पहले या दो दिन पहले कि सत्तर हजार करोड़ रुपए का आरोपी है अजीत पवार, और दो दिन बाद उसको अपनी सरकार में उप मुख्यमंत्री बना दिया। इसी तरह से चौहान, अशोक चौहान के ऊपर बड़े बड़े आरोप लगाए, एक सोसाइटी का मामला उनके खिलाफ है, और उनको ज्वाइन कराया और अगले चौबीस घंटे के अंदर उनको राज्यसभा के मेंबर बना दिया। इस सबको लेकर के भारतीय जनता पार्टी के भीतर भी एक खलबलाहट है और महाराष्ट्र की जनता में भी इसको लेकर के गुस्सा है। जिस तरह से दो पार्टियां तोड़ी गई और तोड़ के सरकार बनाई गई, उसके पहले रात को तीन चार बजे पांच बजे एक शपथ ग्रहण हुआ था, फिर वो सरकार चली गई, उस सारी चीजों को लेकर गुस्सा है। तीसरे, इनका जो अपना खुद का उप मुख्यमंत्री है, जो पहले मुख्यमंत्री था, उसको उप मुख्यमंत्री बनाया गया, वो मराठवाड़ा इलाके का है। उसके जो उसका उसको डिग्रेड किया गया, उसका जो अपमान किया गया, उसको लेकर के उस इलाके में गुस्सा है। उसके अलावा नितिन Gadkari, जो कि एक बहुत सक्षम नेता माने जाते हैं, जो अकेले हैं इस पूरी सरकार में, जिनके काम की लोग वाहवाही करते हैं और जिनके काम का जिक्र होता है और जो सभी दलों में करीब करीब लोकप्रिय माने जाते हैं, माना जाता है कि विरोधी दल के लोगों से भी उनके रिश्ते अच्छे हैं। नितिन Gadkari का जिस तरह अपमान किया गया, उनको कमेटी से निकाला गया, उनका बजट कम किया गया, उनके विभाग कम किए गए, उसको लेकर के मराठवाड़ा के उस सारे हिस्से में और उनको लेकर के भी गुस्सा है। और नितिन Gadkari ने चुनौती भी दे दी है मोदी को और यह भी क्लेम कर दिया कि मैं प्रधानमंत्री क्यों नहीं हो सकता। फिर मुझे एक नई खबर मालूम पड़ी कि अध्यक्ष पद का जो मामला चल रहा है, नितिन Gadkari अगर प्रधानमंत्री नहीं बनते हैं, अगर वो सवाल नहीं आता, प्रधानमंत्री बदलने का सवाल नहीं आता है, तो नितिन Gadkari दोबारा एक ही बार उनको अध्यक्ष पद का मौका मिला था, वो दोबारा अध्यक्ष पद की रेस में भी शायद आने वाले हैं, ऐसा मुझे जानकारी मिली है कि नितिन Gadkari खुद अध्यक्ष पद की रेस में शायद आ रहे हैं, वो शायद अध्यक्ष इस मंत्री पद से वो अध्यक्ष बनना शायद ज्यादा बेहतर समझ रहे हैं।
अच्छा।
तो ये सारे हालात महाराष्ट्र के हैं।
इन सारे हालातों में महाराष्ट्र में यद्यप ये मान लेना कि आउटराइट
सर, अगर वो अध्यक्ष बन जाते हैं तो उनके अध्यक्ष बनते ही फिर bjp की पूरी संरचना जो है वो उनके मुताबिक बदल जाएगी।
वो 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 बदल जाएगी।
फिर हाँ, फिर अभी तक जो अध्यक्ष मोदी और शाह की सुन रहा था वो उल्टा पड़ जाएगा, उनको उनकी सुननी पड़ेगी।
और अध्यक्ष की एक तो चीज़ है। दूसरा दूसरा विनीता, अभी क्या हुआ है, ये जो महाराष्ट्र का चुनाव इन्होंने टाल दिया इतने दिन, तो वहाँ पर ये जो लाडली बहना टाइप की योजना चलाते हैं, वो बड़े पैमाने पे पैसे बांटने लगे हैं। गवर्नमेंट के जो टैक्स का, जनता का टैक्स का पैसा उसमें बांट रहे, मुफ्त में रेवड़ी लुटा रहे हैं। दूसरे जो श्रमिक होते हैं, बिल्डिंग बनाने वाले, सड़क बनाने वाले, जो वहीं सड़क किनारे रहते हैं, उन लोगों के लिए एक योजना थी कि उनको कुकर और थाली, प्लेट और कुछ गिलास, इस तरह की चीजें दी जाती थी। उस योजना को बढ़ा करके इन्होंने सारे गरीबों और सारे लोगों के लिए कर दिया है। और वो थाली, प्लेट और वो सारी चीजें जो बांटी जाती थी, वो अब तमाम लोगों को बड़े पैमाने पर बांट रहे हैं। इनका मानना यह है कि रेवड़ी बांट करके महाराष्ट्र की जनता को ये खरीद लेंगे। महाराष्ट्र की जनता को मैं सैल्यूट करता हूं आज आपके चैनल पर, आप चाहे तो इसका जिक्र कर लीजिएगा। जब से मैंने पढ़ा और देखा कि महाराष्ट्र में गरबा मूल रूप से गुजरात और महाराष्ट्र के इलाके की होने वाली चीज है। महाराष्ट्र में एक बहुत बड़ा गरबा का आयोजन था जिसमें हजारों की तादाद में लोग गरबा खेल रहे थे, लेकिन इसी बीच किसी जगह से एक खबर आई कि रतन टाटा की मृत्यु हो गई है। जो ही ये खबर आई, माइक से किसी ने बोला कि रतन टाटा की मृत्यु हो गई है, गरबा खेलते हुए सारे लोग तुरंत रुक गए, जहां थे वहीं खड़े हो गए और मंच से लेकर नीचे तक रतन टाटा के पक्ष में प्रार्थना शुरू हो गई। मैं महाराष्ट्र और मुंबई के इन लोगों को सैल्यूट करता हूं। शायद कोई और प्रदेश और जगह होती तो शायद ये भावना और इतनी क्विक निर्णय और इतना अच्छा निर्णय कि वो महाराष्ट्र के में रहने वाले एक आदमी को इतना बड़ा सम्मान दे सकते हैं, अपनी खुशी को छोड़ सकते हैं, अपना त्योहार छोड़ सकते हैं, इसके लिए मैं उन लोगों को सैल्यूट करता हूं, मुंबई के लोगों को, महाराष्ट्र के लोगों को। मेरा ये संदेश आपके चैनल के माध्यम से महाराष्ट्र और मुंबई के लोगों तक जरूर पहुंचे, मेरा सैल्यूट। लेकिन मैं उस दिन
बिल्कुल सर, ये बहुत, हाँ। बिल्कुल सर, बहुत सही बात है।
मैं उस दिन भी सैल्यूट करूंगा जिस दिन महाराष्ट्र इस फांसीवादी सरकार, जो फांसीवादी की अति करती जा रही है, जो लोकतंत्र का गला घोटती जा रही है, ये सरकार इसलिए आई है विनीता कि इस भारतीय जनता पार्टी को अगर पानी नहीं आता था एक घंटे के लिए तो ये मटके फोड़ने लगते थे चौराहे पर, चौराहे घेर के बैठ जाते थे। अगर बिजली नहीं आती थी या चौराहे घेर के बैठ जाते थे। ये जगह जगह धरना प्रदर्शन सारे कर्म करने लगते थे। इनको जलूस धरना प्रदर्शन की आजादी थी। अन्ना की आड़ में, एक भागे हुए ड्राइवर की आड़ में इन्होंने दिल्ली को कई दिन तक कैद करके रखा। अचानक इंडिया गेट पर मसाल जुलूस निकाल दिया। उन सरकारों ने इनको रोका नहीं, इसलिए उसका अधिकार का इस्तेमाल करके यह सरकार में आए हैं।
उसका इस्तेमाल करके सरकार के खिलाफ इन्होंने एक माहौल पैदा किया देश में। लेकिन एक जो कहावत है ना कि जिस सीढ़ी पर चढ़ करके ऊपर जाओ छत पर, उस सीढ़ी को काट दो, उसको गिरा दो। तो इन्होंने जाना कि वो सीढ़ी है, धरना, प्रदर्शन, आंदोलन, गांधी का बड़ा दिखाया हुआ रास्ता, लोहिया जयप्रकाश का दिखाया हुआ रास्ता, नेहरू जी का दिखाया हुआ रास्ता, वो धरना, प्रदर्शन, आंदोलन, उसको उससे चल के यहाँ तक आए हैं। तो ये उसको खत्म कर देना चाहते हैं। और फांसीवाद का वही तरीका होता है। हिटलर भी चुनाव जीत करके आया था, उसने लोकतंत्र का इस्तेमाल किया था सरकार बनाने के लिए, और सरकार बनाने के बाद लोकतंत्र को समाप्त कर दिया था। वही फांसीवादी योजना इन लोगों की और आरएसएस की है। इससे देश को चौकन्ना रहना चाहिए। महाराष्ट्र और मुंबई की जनता पर बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है, इसलिए कि हरियाणा केवल नब्बे एमएलए की पार्टी है। कल को पाँच एमएलए इधर से उधर हो जाए तो चीजें बदल जाएँगी। और उस नब्बे एमएलए में सैंतालीस एमएलए लाने के लिए इनको एक बलात्कारी को इस्तेमाल करना पड़ा। विनीता, मैं आपके दर्शकों के लिए दो बात बीच में कर दे रहा हूं।
जी।
एक बलात्कारी जब जब हरियाणा में चुनाव होता है, पंजाब में चुनाव होता है, उसको ले जाकर के उसके प्रचार कराते हैं, उससे अपील कराते हैं।
बिल्कुल सर।
ये कैसी आरएसएस है हिंदुओं की ठेकेदार, जो बलात्कारियों के इस्तेमाल करती है, जो हिंदू लड़कियों के बलात्कार करने वाले को इस्तेमाल करती है अपने चुनाव और वोट के लिए। ये कैसी भारतीय जनता पार्टी आरएसएस है? मैं चाहूँगा आरएसएस के चीफ इसका जवाब दें और भारतीय जनता पार्टी के चीफ इसका जवाब दें कि आपको हिंदू बेटियों की चिंता है या बलात्कारी की चिंता है। आपको चुनाव जीतने के लिए जिसका इस्तेमाल करना पड़े उसका आप कर लोगे। दूसरी तरफ कश्मीर में जो आतंकवादी संगठन है, आतंकवादियों को समर्थन देने वाले लोग हैं, उनका इन्होंने इस्तेमाल किया, उनको बड़े पैमाने पर फंडिंग की और उनको चुनाव के एंड टाइम पर छोड़ करके चुनाव लड़ने के लिए इंजीनियर नाम का जो आदमी उसको छोड़ दिया वहां पर। तो क्या आप देश विरोधी ताकत से भी हाथ मिला लोगे? अगर आपको चुनाव जीतना है तो आप कैसे देशभक्त अपने को कह सकते हो वो देश विरोधी ताकतों से हाथ मिलाने के बाद? इसलिए मैं कहना चाहता हूं आपकी चर्चा में आज महाराष्ट्र और मुंबई की जनता पर बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है। महाराष्ट्र इस देश की आर्थिक राजधानी है, यह पूरा देश आपकी तरफ देख रहा है और आपके ऊपर यह ज़िम्मेदारी बनती है कि आप इस फांसीवादी सरकार को चलता करिए, इनकी कमर तोड़ दीजिए, इनको सारा जो आर्थिक तंत्र इनको मिलता है चुनाव लड़ने के लिए वो मिलता है वहीं से, वो सारा आर्थिक पैसा मिलता है मुंबई से और मुंबई में रहने वाले सेठों से। इसलिए अगर महाराष्ट्र अपना कर्तव्य निभा देगा तो इनकी कमर टूट जाएगी और फांसीवाद जहां गया है वहां तक रुक जाएगा। नहीं तो फांसीवादी ताकतें किसी भी हालत में इस देश के लोकतंत्र को, आजादी को खा जाएगी। विनीता जी, विनीता, लेकिन मैं उम्मीद करता हूं, विश्वास करता हूं कि बंबई और महाराष्ट्र के लोग अपने कर्तव्य को पूरा करेंगे और इन फांसीवादी ताकतों को किसी हालत में जीतने नहीं देंगे। जी विनीता।
सर यहीं पर महाराष्ट्र में आपको लगता है कि इस तरह का मैसेज एक इम्पैक्ट, क्योंकि पहले हरियाणा और महाराष्ट्र दोनों की चर्चा चल रही थी कि दोनों जगह bjp की परिस्थिति ठीक नहीं है, वो जीतने की सिचुएशन में नहीं है।
नहीं, विनीता, बीच में विनीता, विनीता
और ऐसे ही अब हरियाणा में जो हुआ, अब लोगों को डर है कि कहीं महाराष्ट्र में ना हो जाए।
विनीता, आप सोच लो ना कि 11 में से 9 मंत्री हार जाते हैं, मंत्रियों को गांव में नहीं घुसने देते लोग, प्रधानमंत्री की सभाएं कैंसिल होती हैं, प्रधानमंत्री की सभा में मुट्ठी भर लोग आते हैं, rahul gandhi के पीछे लाखों लोग चलते हैं। परिणाम अपने आप सामने है, बिल्कुल आसमान पर लिखी हुई इबारत है बिल्कुल कि परिणाम वहां कैसे और क्यों आया है। चुनाव आयोग इससे बरी नहीं हो सकता किसी भी हालत में, इसका जवाब सुप्रीम कोर्ट तक देना पड़ेगा।
सर वो चीजें हैं लेकिन वो बाद में होती हैं, लेकिन चुनाव जीत जाती है पार्टी और उसकी सरकार बन जाती है और जनता का विश्वास या एक तरह का जो बज़ उसमें क्रिएट हो रहा है वो सारा का सारा धराशायी हो जाता है। ये भी एक इम्पोर्टेंट चीज है ना।
विनीता, बीच में विनीता एक एक चीज और बोल देता हूं, इनका जो सैनी है मुख्यमंत्री, इसने संभवतः कुछ दिन पहले ही कहा था हमने इंतजाम कर लिया है, जैसे हम छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश जीते हैं वैसे यहां भी जीतेंगे। वो जैसे और वैसे का मतलब क्या है? मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में भी सवाल वो उठे थे और इसको लेकर मुझे लगता है कि पूरे देश आंदोलित है, पूरे देश की निगाह इन बयानों पर भी, इन परिणामों पर भी है। पूरा देश ये जानता था कि हरियाणा में बहुत सारी सीटें congress पार्टी बहुमत से नहीं भारी बहुमत से जीत रही है और बैलेट पेपर से congress पार्टी बहत्तर चौहत्तर सीटें जीत रही थी। पूरा देश इसको देख रहा है बहुत खरी, और ये देश लोकतंत्र को जिंदा रखना चाहता है। और महाराष्ट्र तो वैसे भी बहुत जागरूक प्रदेश है, मुंबई बहुत जागरूक जगह है, इसलिए निश्चित तौर पर वो लोग और कटिबद्ध हो जाएंगे इन फांसीवादियों से देश को मुक्त कराना है।
जी।
जी विनीता।
जी सर, लेकिन ये, ये सारी परिस्थितियों के लिए पार्टी को भी तो अपने लेवल पर काम करना पड़ेगा ना, पार्टी को भी ये समझना पड़ेगा, क्योंकि आज की तारीख में ह-, congress के अंदर खुद जिन चीजों को क्लीन किया गया था उसकी बात की जा रही थी, लेकिन हरियाणा ऐसा लगा जैसे कि मिठाई का डब्बा है, लूट लो और वाकई में, अ, स्वाद आ जाएगा, लेकिन यहाँ पता लगा कि वो लड्डू का डब्बा हाथ ही नहीं लगा, कोई और छीन के ले गया।
विनीता, congress में कुछ गलतियां हुई हैं, ऐसा एहसास हो रहा है कुछ आप सब लोगों की रिपोर्ट के द्वारा, तमाम मीडिया के जो बड़े बड़े लोग हैं उनकी रिपोर्ट सुनने के बाद लग रहा है कि कुछ कुछ गलतियां पांच छह सात आठ जो भी सीटें हैं कुछ पर गलतियां भी हुई हैं, उसकी समीक्षा congress पार्टी ने किया है। इसीलिए मैंने कहा कि अच्छा हुआ यहां हार गए, यहां हार गए तो महाराष्ट्र और झारखंड को बचा लेंगे, ये बहुत अच्छा हो गया। और यहां जो bjp ने कर दिया, चुनाव आयोग ने कर दिया, उसका गुस्सा अब झारखंड और महाराष्ट्र में निकलेगा, ये आने वाले चुनाव के वक्त, चुनाव के वक्त पता लगेगा। जी विनीता जी।
जी सर, लेकिन कुल मिला के बात ये है कि महाराष्ट्र के चुनाव को आखिरी और संक्षिप्त में मैं ये जवाब चाह रही सर कि महाराष्ट्र को हरियाणा से कतई मुकाबला नहीं किया जा सकता है, लेकिन परसेप्शन हमेशा साथ चलता है, वो साए की तरह चलता है, वो पीछा नहीं छोड़ता है। तो हरियाणा के परसेप्शन का असर पड़ेगा महाराष्ट्र पर?
नहीं नहीं वनीता, हरियाणा का मैसेज बहुत गलत गया है, बहुत उल्टा गया है। वहां bjp एक तरह से हार गई है, सरकार भले भले आने वाली है, लेकिन bjp का सारा कुछ उजागर हो गया है, चुनाव आयोग उजागर हो गया, bjp उजागर हो गई है। और ये देश मूल रूप से लोकतंत्र का रक्षक है। आपातकाल के खिलाफ इंदिरा गांधी जैसी महान नेता को भी इस देश ने बंगाल से कश्मीर तक हरा दिया था। ये देश लोकतंत्र चाहता है। मैं एक शब्द, एक वाक्य का इस्तेमाल करता हूं कि भारत के लोग हाँ रोटी चाहते हैं, कपड़ा चाहते हैं, मकान चाहते हैं, लेकिन ये तीनों देकर उनको अगर आप कैदी बना देंगे तो विद्रोह कर देंगे। भारत के लोग इन सारी चीजों के साथ चाहते हैं उन्मुक्त हंसी, फ्री लाफ। वो फ्री लाफ अगर छीन लोगे तो भारत के लोग बर्दाश्त नहीं करेंगे। ये मेरा एक वाक्य हमेशा याद रखा जाना चाहिए। इस वाक्य का जो मैंने कहा है, इसका असर महाराष्ट्र और झारखंड के चुनाव में दिखलाई पड़ेगा। इसका परसेप्शन bjp के खिलाफ उल्टा पूरे देश में चला गया विनीता। हाँ, मैं ये जरूर कहता हूं कि सारे जो गैर भाजपा दल हैं उनको आत्मचिंतन करने का वक्त है। जो लोग भारतीय जनता पार्टी के खेमे में जाके खड़े हो गए, वो चाहे नीतीश हो, चाहे नायडू हो या कोई और हो, उनके भी आत्मचिंतन का वक्त है। और जो सौ से ज्यादा सांसद जो पुराने कांग्रेसी रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी के भीतर बैठे हुए हैं, उनके भी आत्मचिंतन करने और शर्माने का वक्त है। आईना देख करके उनको देखना चाहिए कि उनको अपना चेहरा आईने में गंदा दिख रहा है कि अच्छा दिख रहा है। और हो सके एक झटके से उन सौ, एक सौ, एक सौ चार, पांच लोगों को लात मार के सरकार गिरा देना चाहिए।
नितिन Gadkari जो हैं वो bjp के अध्यक्ष हो सकते हैं। अगर वो bjp के अध्यक्ष होते हैं तो ये अपने आप में कुछ ऐसी परिस्थिति हो जाएगी जैसे कि प्रधानमंत्री पद को पलट देना। इसलिए इससे कम परिस्थिति नहीं है ये, क्योंकि प्रधानमंत्री को भी bjp अध्यक्ष उनके पार्टी के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक बहुत हद तक जिस भी पार्टी का प्रधानमंत्री होता है वो कहीं ना कहीं पार्टी की अंडर ही काम करता है, लेकिन हाँ वो देश का प्रधानमंत्री होता है। तो ऐसे में बहुत कुछ ऐसा होगा जो कि नितिन Gadkari अचानक से मोदी से एक स्टेप ऊपर आ जाएंगे। जी सर।
विनीता, एक एक चीज बीच में मैं टोक दे रहा हूं। ये बात याद रखना चाहिए पूरे देश को और आपके दर्शकों को कि नरेंद्र मोदी भारतीय जनता पार्टी के संसदीय दल के नेता नहीं चुने गए हैं आज तक। भारतीय जनता पार्टी के संसदीय दल की बैठक आज तक नहीं हुई है। नरेंद्र मोदी उसके नेता नहीं चुने गए। नरेंद्र मोदी एनडीए के नेता चुने गए हैं। भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष को यह अधिकार है कि वह संसदीय दल की बैठक बुला करके पूछ ले कि क्या आप नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री स्वीकार करते हैं। यह अधिकार है।
जी सर, बहुत बहुत शुक्रिया। इसी के साथ आपने एक बहुत बड़ी चर्चा ये छेड़ दी है, इसी बात को पूरा करेंगे हम आपके साथ अगली चर्चा में। Thank you so much sir.
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेसबुक पर। और ज्यादा जानकारी के लिए आपको टाइप करना होगा सिर्फ News Nasha.